दोस्तों हरी दुआर जाने से पहले इन दस बातों को जरूर जाने तब ये आप हरी दुआर जाने का महतव समझ पाएंगे और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें चलिए दोस्तों जानते हैं नमबर वन दोस्तों हरी दुआर का प्राचिन नाम माया नगर या माया पुरी है हरी दुआर अर्थात हरी के घर का दुआर इसे गंगा दुआर भी कहते हैं गंगा हरी के घर से निकल कर यह मेदानी इलाके में पहुशती है हरी दुआर का एक भाग आज भी माया पुरी नाम स पुराणों में इसकी सब्दाइने पुरियों में गण्य की जाती थी हड्या गंगा के पाउन तट पर भसा है कहा जाता है समुन्दर मंथन से प्राप्त किया गया हां हरी के पोड़ी स्थान पर गिरा था इसलिए यहां पर कुंभ पराव का आईजन होता नमबर भॉर हरी दुवार को तीन देवताओं ने अपने उपस्तिती से पवितर किया है भ्रह्मा विशनु और महिस नमबर भाइब कहा जाता है कि भगवान विशनु ने हरी की पोड़ी की उपरी दुवार में पत्थर पर अपना पेर छापा है जहां पवितर गंगा हर समय उसे छूती है नमबर 6 कनखल हरी दुवार का सबसे प्राचन इस्तान है इसका उलेक पुराणों में मिलता है यह इस्तान हरी दुवार से लगबग साड़े तीन किलोमेटर दूरी पर इस्तित है कनखल का इतिहास महा भारत और भगवान सिव से जुड़ा हुआ है पुराणिक मानिताओ के अंसार कनखल ही वो जगय है जहां राजत दक्स ने परशिद यग किया था और सती माता ने अपने पिता दुवारा भगवान सिव का अपमान करने पर उस यग में खुद को दहा कर लिया था नमबर सेवन हरी दुआर को पंचपुरी भी कहा जाता है नमबर एट हरी दुआर में सांतिकुंज इस्तान पर विश्व मितन ने घोर तप किया था तो दूसरी और सब्त रिसी आसरम में सब्त रिस्यों ने तपश्या की थी यह इस्तान का ये रिसी और मुनियों की तपो भूमी रहा है और दोस्तों भगवान स्री राम के भाई लच्मन जी ने हरी दुआर में जूट की बनी रस्यों के सहारे नदी को पार किया था जिसे आज लच्मन जुला कहा जाता है नमबर नाइन यहां सक्तित्रिकोण है सक्तित्रिकोण अर्थात पहला मंसा देवी का खा भी गिरी थी नमबर टैन हरी दुआर में ही विशो परसित गंगा आरती होती है हरी दुआर की गंगा आरती देखते हुए उन्निस सो इक्यानमे में वरा नसी में दसरों में घाट पर परारम हुई थी दोस्तों यह जानकर अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक औ झाल